नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद PN LODHA। साथियों, reet mains एग्जाम 2023 के लिए शैक्षिक परिदृश्य, तकनीकी, Rte 2009 2011, NEP 2020, फ्लेगशिप योजनाएं, जन कल्याणकारी योजनाएं और साथ ही अनुसंधान केंद्र, इन सभी टॉपिक्स से इसमें आपके विद्यालय प्रबंधन समिति वगैरह सब कुछ आ जाता है मित्रों। शैक्षिक नवाचार भी इसमें आ जाता है। इन सभी टॉपिक से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूँ। तेईस टेस्टों की ये जो सीरीज चलाई जा रही है, इसमें आज हम पांचवा टेस्ट हल कर रहे हैं। ये जो पेपर है लेवल एक के लिए और लेवल दो के लिए, दोनों लेवल के लिए बेहद उपयोगी है। तो चलिए शुरू करेंगे आज की इस वीडियो को। प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का है और प्रश्न को गलत करने पर एक बटा तीन नंबर आपके कम किए जाएंगे। नेगेटिव मार्किंग इसमें है मित्रों। पहला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या एक में क्या है। पहला प्रश्न है आपके आरटी अधिनियम संबंधित है। विकल्प है पहला, बच्चों को उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षा का अधिकार, बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार, समानता का अधिकार और शिक्षण का अधिकार। तो देखो, पहले प्रश्न में आरटी अधिनियम के बारे में पूछा गया है कि भाई जो आरटी अधिनियम है ये किससे संबंधित है। तो ये समानता के अधिकार या शिक्षण के अधिकार से नहीं, बल्कि ये जो संबंधित है वो है बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा के अधिकार से। भाई आरटी का पूरा नाम क्या है? अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। तो बिल्कुल आपके दूसरा विकल्प जो है आपके पहले प्रश्न का सही आंसर है साथियों। दूसरे प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। दूसरे प्रश्न में क्या है देख लेते हैं। विद्यालय विकास एवं प्रबंधन समिति का सदस्य सचिव कौन होता है? प्रधानाचार्य होता है, प्रधानाचार्य द्वारा नामित वरिष्ठतम व्याख्याता होता है, अभिभावकों में से निर्वाचित होता है और इनमें से कोई भी हो सकता है। तो दूसरे प्रश्न का आंसर बताइए। विद्यालय विकास एवं प्रबंधन समिति की बात की जा रही है, इसके सदस्य सचिव के बारे में आपसे पूछा गया है मित्रों। दूसरे प्रश्न का आंसर देखें तो जो विद्यालय विकास एवं प्रबंधन समिति एसडीएमसी जिसको हम कहते हैं, इसका अध्यक्ष तो प्रधानाचार्य होता है और इसका जो सदस्य सचिव होता है वो होता है प्रधानाचार्य द्वारा नामित वरिष्ठतम व्याख्याता। बिल्कुल दूसरा विकल्प आपके सही है मित्रों। प्रश्न नंबर दो में यहाँ एसएमसी की बात नहीं की जा रही है, यहाँ एसडीएमसी की बात की जा रही है, ठीक है। तो सेकंड विकल्प आपके दूसरे प्रश्न का सही आंसर है। प्रश्न संख्या तीन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर तीन, गार्गी पुरस्कार योजना के संबंध में असत्य कथन है। कुल पुरस्कार राशि छह हजार रुपये, प्रारंभ उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे में, बसंत पंचमी पर दिया जाता है और ओबीसी व एससी तथा एसटी वर्ग की बालिकाओं को ही दिया जाता है। तो तीसरे प्रश्न का आंसर बताइए, कौन सा विकल्प आपको गार्गी पुरस्कार योजना के संबंध में असत्य लगता है? देखिएगा, अगर देखें तो गार्गी पुरस्कार योजना में कुल पुरस्कार राशि कितनी होती है? छह हजार। दो किस्तों में दे है साथियों, दो किस्तों में तीन हजार प्लस तीन हजार, टोटल कितनी हो गई? छह हजार हो गई। और साथ ही एक प्रमाण पत्र भी इसमें दिया जाता है, प्रशस्ति पत्र भी, ठीक है, जिसका प्रारंभ उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था और प्रत्येक वर्ष गार्गी पुरस्कार बसंत पंचमी पर दिया जाता है। बात की जाए कि ओबीसी, एससी व एसटी वर्ग की ही नहीं, जनरल वर्ग की बालिकाएं भी इसमें सम्मिलित होती है। तो विकल्प नंबर जो चार है आपके तीसरे प्रश्न का सही आंसर है। प्रश्न संख्या चार की तरफ बढ़ेंगे, चौथा प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर चार में क्या है आपके, डिजिटल भुगतान किसके माध्यम से किया जा सकता है? फोन पे के माध्यम से, पेटीएम के माध्यम से, नेट बैंकिंग के माध्यम से और इनमें से सभी के माध्यम से। तो भाई डिजिटल भुगतान की बात करें, फोन पे और पेटीएम दोनों ही किसके अंतर्गत आ जाते हैं? नेट बैंकिंग के माध्यम से के अंतर्गत आ जाते हैं। आप फोन पे से भी डिजिटल भुगतान कर सकते हो, पेटीएम से भी डिजिटल भुगतान कर सकते हो, नेट बैंकिंग से भी। तो विकल्प नंबर आपका जो चार है इनमें से सभी, यह आपका सही उत्तर है प्रश्न संख्या चार का। पांचवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। प्रश्न नंबर पांच में क्या है? अच्छा, पांचवा प्रश्न देखने से पहले बता दूं कि पहला वीडियो आज का राजस्थान अध्ययन की कक्षा आठवीं की जो किताब है इसका अध्याय दस जो है इससे संबंधित है, जो सुबह डाल दिया था। इसके बाद में ये वीडियो है और एक आपके विद्यालय विषय का एक वीडियो और आएगा आज ही, मतलब रोजाना आपको तीन जो टेस्ट है यूट्यूब पर प्रदान किए जाएंगे रोजाना एग्जाम तक। देखिएगा तीसरा वीडियो, इसमें साइकोलॉजी के भी दस प्रश्न रहेंगे, विधियों के भी दस प्रश्न रहेंगे और साथ में आपके जो सब्जेक्ट है सब्जेक्ट के साथियों पंद्रह प्रश्न रहेंगे। तो ये दोनों लेवल के लिए रहेगा ये वीडियो भी, इसको भी जरूर देखिएगा। पांचवें प्रश्न को देखें तो स्टार कार्यक्रम से संबंधित असत्य कथन है। उपचारात्मक शिक्षण प्रदान करना, शुरुआत इसकी 21 जनवरी 2022 को हुई, छह से बारह तक के छात्रों से संबंधित है और कोविड के कारण उत्पन्न लर्निंग गैप को कम करना। तो पांचवें प्रश्न का उत्तर बताओ मित्रों। प्रश्न संख्या पांच में स्टार कार्यक्रम के बारे में कौन सा कथन आपको यहाँ पर असत्य लगता है? देखो स्टार कार्यक्रम जो है उपचारात्मक शिक्षण इसमें प्रदान किया जाता है और शुरुआत कब हुई थी? इक्कीस जनवरी 2022 को। लेकिन तीसरा विकल्प कह रहा है कि छह से बारह तक के छात्रों से संबंधित है, तो ये गलत है क्योंकि स्टार कार्यक्रम जो है ये कक्षा एक से आठ तक के जो बच्चे हैं उनके लिए चलाया गया है साथियों। तो थर्ड विकल्प जो है आपके ये स्टार कार्यक्रम से संबंधित एक असत्य कथन है, ये आपका आंसर होगा। कोविड के कारण जो लर्निंग गैप हुआ था इसको कम करने के लिए ही इस कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी मित्रों। ठीक है, कार्य पुस्तिकाओं के माध्यम से उपचारात्मक शिक्षण इसमें कराया गया था। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। आपके प्रश्न नंबर छह में क्या है देखते हैं। NEP 2020 के अंतर्गत मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर किया गया। विकास मंत्रालय, शिक्षा विकास मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय या मानव संसाधन शिक्षा मंत्रालय। तो देखो जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 है इसमें इस पहले तो क्या मानव संसाधन विकास मंत्रालय था और इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है साथियों, इसके अंतर्गत शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया। तीसरा विकल्प बिल्कुल सही है आपके प्रश्न संख्या छह में। प्रश्न संख्या सात की ओर बढ़ेंगे साथियों। तो चलिए सातवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर सात में क्या है आपके, देखिएगा प्रश्न नंबर सात को, दीक्षा राइस के अंतर्गत राइस का पूरा नाम क्या है? Rajasthan interface for school educators, Rajasthan international for school educators, Rajasthan interface for school education, Rajasthan internet for school educators. तो साथियों, दीक्षा राइस के बारे में पढ़ा होगा आपने, इसमें एक शब्द आता है राइस। राइस का पूरा नाम आपको प्रश्न संख्या सात में बताना है। जो study with PN Lodha application है 149 वाला जो कोर्स है, इसमें लेवल एक का तो लगभग टेस्ट कंप्लीट हो चुका है और लेवल दो का हिंदी का और जो एसएसटी का टेस्ट है, एसएसटी का टेस्ट थोड़ा बाकी है, तो तीनों को मैं एक साथ डालूँगा, या तो शाम तक आपके ये तीनों मेगा टेस्ट आ जाएँगे पूरे 150 प्रश्न वाले आज शाम को, या फिर कल सुबह आपको ये टेस्ट प्रोवाइड करवा दिए जाएँगे साथियों। अब आपको यहाँ पर भी रेगुलर टेस्ट 150 प्रश्नों वाले जो टेस्ट है ये आपको रेगुलर देखने को मिल जाएँगे। तो देखिएगा प्रश्न संख्या सात का आंसर देखे तो दीक्षा राइज में राइस का पूरा नाम आर से बनता है राजस्थान, क्या बनता है? राजस्थान, और आई से बनता है साथियों इंटरफेस, क्या बनेगा? इंटरफेस बनेगा फॉर स्कूल एजुकेटर्स, एजुकेशन नहीं एजुकेटर्स बनता है इसका विकल्प एक जो है आपके बिल्कुल सही आंसर है। दीक्षा राइस में राइस का पूरा नाम क्या है? Rajasthan interface for school educators. प्रथम विकल्प आपके प्रश्न संख्या सात का सही आंसर है। आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न संख्या आठ की तरफ, तो आठवां प्रश्न देखेंगे। प्रश्न संख्या आठ है, किसी भी व्यक्ति के डॉक्यूमेंट को डिजिटल फॉर्मेट में सुरक्षित रखने हेतु राज्य सरकार द्वारा उपलब्ध कराई जा रही सुविधा है। राज ई वॉल्ट, राज ई ज्ञान, S S O I D और इनमें से सभी। तो देखो क्या प्रश्न क्या पूछ रहा है, डॉक्यूमेंट, कोई भी व्यक्ति के डॉक्यूमेंट जो हैं इनको डिजिटल फॉर्मेट में आपको सुरक्षित रखना है, और डिजिटल फॉर्मेट में सुरक्षित रखना है तो राज ई वोल्ट का प्रयोग किया जाता है। S S O I D में तो हम कोई भी फॉर्म वगैरह भरते हैं, हमारा जो हमने कोई भी फॉर्म डाला है छात्रवृत्ति संबंधित हो या अन्य कोई कंपटीशन से संबंधित, तो उसका इतिहास उसमें बना रहेगा, ठीक है। लेकिन हमें डॉक्यूमेंट अगर सुरक्षित रखने हैं डिजिटल फॉर्मेट में तो वो राज ई वोल्ट रहता है। प्रथम विकल्प आपके बिल्कुल सही है साथियों। प्रश्न संख्या आठ में नौवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे, तो चलिए नौवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न संख्या नौ में क्या है आपके, दीक्षा राइज पोर्टल किसके द्वारा विकसित किया गया? एमएचआरडी व शिक्षा विभाग, एनसीटीई व शिक्षा विभाग, एनसीईआरटी व शिक्षा विभाग और एससीईआरटी व शिक्षा विभाग। तो भाई देखो नौवां जो प्रश्न है इसमें एक तरफ तो शिक्षा विभाग दे ही रखा है, लेकिन है आगे M H M H R D भी है, एनसीटीई भी है, एनसीईआरटी भी है और एससीईआरटी भी है। तो जो दीक्षा राइज पोर्टल है ये इनमें से जिनके द्वारा विकसित किया गया वो विकल्प आपको चुनना है प्रश्न संख्या नौ में। आंसर देखते हैं साथियों प्रश्न संख्या नौ का। तो भाई देखो एनसीटीई व शिक्षा विभाग के द्वारा दीक्षा राइस पोर्टल को विकसित किया गया। सेकंड विकल्प आपके प्रश्न संख्या नौ का सही आंसर है साथियों। देखिएगा, एनसीटी का पूरा नाम क्या है? राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद। राष्ट्रीय शिक्षक या अध्यापक शिक्षा परिषद और शिक्षा विभाग के द्वारा दीक्षा राइस पोर्टल को विकसित किया गया। बिल्कुल दूसरा विकल्प आपके प्रश्न संख्या नौ का सही आंसर है साथियों। दसवें प्रश्न की तरफ़ बढ़ेंगे तो दसवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर दस में क्या है? राज्य सरकार द्वारा मेव बाहुल्य क्षेत्र में संपूर्ण विकास के लिए मेवा क्षेत्र विकास कार्यक्रम किस वर्ष से क्रियान्वित किया जा रहा है? उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी से, उन्नीस सौ तिरासी चौरासी से, उन्नीस सौ छियासी सत्यासी से और उन्नीस सौ नवासी नब्बे से। तो देखो प्रश्न संख्या दस का आंसर देख लेते हैं। राजस्थान सरकार के द्वारा मेव बाहुल्य जो क्षेत्र है, मेव बाहुल्य क्षेत्र में कौन से जिला आते हैं साथियों मुख्य रूप से? अलवर और भरतपुर। कौन सा जिला? भाई इनको ही क्या कहा जाता है? मेवा क्षेत्र कहा जाता है ना अलवर भरतपुर को। बिल्कुल ये दोनों जिले हैं, इनके चौदह खंडों को, इनके चौदह खंडों में साथियों एक कार्यक्रम क्रियान्वित किया जा रहा है, मेवा क्षेत्र विकास कार्यक्रम। और ये ये कब से शुरू किया गया था? उन्नीस सौ छियासी सत्यासी से इसकी शुरुआत की गई थी। दसवें प्रश्न में बिल्कुल तीसरा विकल्प जो है आपके सही आंसर होगा मित्रों। प्रश्न संख्या ग्यारह की तरफ बढ़ते हैं तो चलिए ग्यारहवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या है? राजस्थान का वह खिलाड़ी जिसे पद्मश्री व पद्म भूषण दोनों पुरस्कार मिले हैं, उनका नाम आपको बताना है ग्यारहवें प्रश्न में। तो वो कृष्णा पुनिया है, देवेंद्र झाझड़िया है, अवनी लेखरा है या इनमें से कोई भी नहीं। तो कोई नहीं को तो आप विकल्प में से हटा सकते हो, तीन विकल्प आपके सामने बच रहे हैं साथियों। दोनों कौन कौन से पुरस्कारों की बात की जा रही है यहाँ पर? एक तो आपके पद्मश्री और एक पद्म भूषण, दोनों जो पुरस्कार इनमें से जिस खिलाड़ी को मिले हैं उनका नाम है देवेंद्र झाझड़िया। दूसरा विकल्प आपके ग्यारहवें प्रश्न का सही आंसर है साथियों। प्रश्न संख्या बारह की तरफ बढ़ते हैं तो चलिए बारहवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर बारह में क्या है आपके? देखो पहले भी मैंने तीस टेस्टों की सीरीज कराई थी शैक्षिक तकनीकी की और तेईस टेस्टों की सीरीज वापस करवा रहा हूं। तो पिछली जो टेस्ट सीरीज है उसको और इस टेस्ट सीरीज को अगर पूरा अटेंड करते हो तो शैक्षिक तकनीकी, शैक्षिक परिदृश्य जितने भी आपके टॉपिक है इनमें से प्रश्न बाहर नहीं जाएगा साथियों, इसलिए कंप्लीट इनको अटेंड करिएगा एग्जाम तक। देखो बारहवां प्रश्न है ई कॉमर्स में ई जो है इसका सही अर्थ क्या होता है? इंटरनेट, इलेक्ट्रॉनिक, इंजीनियर और इनमें से सभी। तो भाई ई कॉमर्स में इंजीनियर कॉमर्स तो इसका होगा नहीं, तो तीसरा तो विकल्प गलत लग रहा है साफ साफ, तो चौथा भी गलत है क्योंकि तीसरा गलत है तो सभी हो ही नहीं सकता। अब दो विकल्प है, इंटरनेट या इलेक्ट्रॉनिक। तो साथियों प्रश्न संख्या 12 का आंसर देखे कौन सा विकल्प सही रहेगा। ई कॉमर्स में ई शब्द का सही अर्थ क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक होता है भाई, क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक होता है। दूसरा विकल्प आपके प्रश्न नंबर 12 का सही आंसर है। प्रश्न संख्या 13 की ओर बढ़ेंगे। तेरहवां प्रश्न क्या है देख लेते हैं प्रश्न नंबर 13 को।
मित्रों, तेरहवां प्रश्न है, राज्य सरकार की फ्लैगशिप योजनाओं में सम्मिलित है। पहला विकल्प, पालनहार योजना व मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना व मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना और इनमें से सभी। तो देखो जो फ्लैगशिप योजनाएं हैं, पालनहार योजना भी फ्लैगशिप योजना है और मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना भी फ्लैगशिप योजना है। मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना ये भी एक फ्लैगशिप योजना है। मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना ये भी है और मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना ये भी फ्लैगशिप योजना है। तो ये पांचों की पांचों साथियों फ्लैगशिप योजनाओं में सम्मिलित है। अतः प्रश्न संख्या तेरह में कौन सा विकल्प सही रहेगा? जो चौथा विकल्प है इनमें से सभी। यह आपके प्रश्न संख्या तेरह का सही आंसर है मित्रों। प्रश्न संख्या चौदह की ओर बढ़ेंगे तो चौदहवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर चौदह में क्या है? अच्छा लगे वीडियो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना, क्योंकि लास्ट टाइम है, लास्ट टाइम में ये जो आपके पास 25 दिन बच रहे हैं, 25 दिन बेहद उपयोगी है आपके लिए। तो इनमें आपको किसी भी तरह से ऐसा नहीं हो कि भाई आप प्रश्नों को छोड़ दो, लास्ट टाइम में प्रश्नों को अटेंड करना बेहद जरूरी होता है। देखिएगा चौदहवें प्रश्न को, राजस्थान कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? जयपुर, अजमेर, जोधपुर और बीकानेर। तो राजस्थान कृषि अनुसंधान संस्थान की बात की जा रही है साथियों। राजस्थान कृषि अनुसंधान संस्थान इनमें से कहां पर स्थित है? जयपुर में स्थित है भाई। कहां पर? जयपुर में। विकल्प एक आपके प्रश्न नंबर चौदह का सही उत्तर है मित्रों। प्रश्न संख्या पंद्रह की ओर बढ़ते हैं तो पंद्रहवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर पंद्रह में क्या है आपके? अच्छा देखो, जयपुर में भी ये कहां पर स्थित है? दुर्गापुरा में, ठीक है। जो राजस्थान कृषि अनुसंधान संस्थान है ये जयपुर में तो है, लेकिन जयपुर में भी कहां पर स्थित है साथियों? दुर्गापुरा में स्थित है। और आपको ये विशेष तौर पे याद रखना होगा कि इसका जो पूर्व नाम है क्या है? केंद्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या पंद्रह की तरफ। पंद्रहवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न संख्या पंद्रह, निष्ठा 1.0 में प्रशिक्षण हेतु 11 भाषाओं में कितने मॉड्यूल थे जिन्हें छह चरणों में पूरा किया गया? पंद्रह मॉड्यूल थे, सोलह मॉड्यूल थे, सत्रह मॉड्यूल थे या अठारह मॉड्यूल थे? तो देखो इस प्रश्न में तीन चार चीजें आपकी क्लियर होती है कि जो निष्ठा 1.0 है इसमें जो प्रशिक्षण दिया गया था कितनी भाषाओं में मॉड्यूल थे इसमें? तो 11 भाषाओं में मॉड्यूल थे। कितने चरणों में इसको पूरा किया गया? तो छह चरणों में पूरा गया। और मॉड्यूल की संख्या भी आपसे पूछी जाएगी साथियों, तो कितने मॉड्यूल थे इसमें? 18 मॉड्यूल थे भाई, याद रखना है आपको। पंद्रहवें प्रश्न में आपके चौथा विकल्प सही आंसर होगा साथियों। प्रश्न संख्या 16 की ओर बढ़ेंगे तो चलिए सोलहवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर 16 में क्या है आपके? सोलहवां प्रश्न पूछ रहे हैं आपके, अखिल भारतीय खजूर अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? जोधपुर में, बीकानेर में, अजमेर में या जयपुर में? अखिल भारतीय खजूर अनुसंधान केंद्र की बात की जा रही है। सोलहवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं मित्रों। प्रश्न संख्या सोलह में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? तो आंसर देखें सोलहवें प्रश्न का, अखिल भारतीय खजूर अनुसंधान केंद्र जो है यह आपके बीकानेर में स्थित है। कौन से जिले में स्थित है ये? बीकानेर जिले में। दूसरा विकल्प आपके प्रश्न संख्या सोलह का सही आंसर है। आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या सत्रह की तरफ, तो सत्रहवां प्रश्न देखेंगे। प्रश्न नंबर सत्रह में क्या है? अच्छा, बिल्कुल ईमानदारी से कमेंट करके जाना कि कितने प्रश्न आपके, टोटल प्रश्नों की संख्या बीस है, तो बीस में से जितने प्रश्न आपके सही होते हैं बिल्कुल ईमानदारी से कमेंट करना साथियों, माइनस मार्किंग करने के बाद में। प्रश्न संख्या सत्रह में क्या है देखते हैं। राज्य स्तरीय अंबेडकर पुरस्कार योजना में देय पुरस्कार राशि कितनी है? एक लाख रुपए है, ग्यारह हजार रुपए है, इक्कीस हजार रुपए है या इक्यावन हजार रुपए है? तो देखो किसकी बात की जा रही है, कौन सी योजना की? जो राज्य स्तर पर एक योजना है अंबेडकर पुरस्कार योजना। कौन सी योजना साथियों? अंबेडकर पुरस्कार योजना। इसमें जो देय पुरस्कार राशि है उसकी जो अगर देखें कि भाई कितने रुपए इसमें दिए जाते हैं, तो इसमें इक्यावन हजार रुपए की राशि दी जाती है। कितने रुपए की राशि दी जाती है? इक्यावन हजार रुपए की। चौथा विकल्प आपके सही है। ये भी याद रखना होगा मित्रों आपको कि जो अंबेडकर पुरस्कार योजना है इसकी शुरुआत की गई थी सन 2005 में। कब इसकी शुरुआत की गई थी? 2005 में। तो बिल्कुल चौथा विकल्प आपके सत्रहवें प्रश्न का आंसर है। प्रश्न संख्या 18 की तरफ बढ़ेंगे मित्रों। अठारहवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर 18 में क्या पूछ रहा है? विद्यालय भवन उप समिति में कुल सदस्यों की संख्या कितनी होती है? चार होती है, पांच होती है, छह होती है या सात होती है? कौन सी समिति की बात की जा रही है साथियों? विद्यालय भवन उप समिति की बात की जा रही है। और इसमें में कुल सदस्यों की अगर संख्या देखें तो कुल सदस्यों की कितनी संख्या होती है भाई? छह इसमें सदस्य रहते हैं। तीसरा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 18 का सही उत्तर है। चलिए सेकंड लास्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। उन्नीसवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 19, यूपीएस विद्यालय का अर्थ है कक्षा एक से पांच तक का विद्यालय, कक्षा एक से आठ तक का विद्यालय, कक्षा एक से दस तक का विद्यालय और कक्षा एक से बारह तक का विद्यालय। देखो एक होता है पीएस और एक होता है यूपीएस। पीएस और यूपीएस में कंफ्यूजन नहीं होना है। पीएस का मतलब प्राइमरी स्कूल से लिया जाता है साथियों। प्राइमरी स्कूल मतलब प्राथमिक विद्यालय जो कक्षा एक से पांच तक होता है। और यूपीएस का मतलब अपर प्राइमरी स्कूल से लिया जाता है जो कक्षा एक से आठवीं तक का होता है। साथियों ये प्रारंभिक शिक्षा के अंतर्गत पीएस और यूपीएस आ जाते हैं। तो यहाँ पर यूपीएस की बात की जा रही है तो फिर हम कौन से विकल्प का चुनाव करेंगे? जो विकल्प नंबर दो है कक्षा एक से आठ तक का विद्यालय, ये बिल्कुल प्रश्न संख्या उन्नीस का आंसर होगा मित्रों, दूसरा विकल्प। चलिए आज के अंतिम और बीसवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगर आपने ऐप को डाउनलोड नहीं कर रखा है तो ऐप डाउनलोड का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में दे रखा है, वहां से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। आने वाले जो पच्चीस दिन है, बहुत ही शानदार। भाई 245 के लगभग टेस्ट तो आपको पहले ही दिए जा चुके हैं, पर 149 वाले कोर्स में 99 वाला जो कोर्स है राजस्थान अध्ययन कंप्लीट करवा दी है छः से बारहवीं तक, और आने वाले दिनों में भी आपको बेहद उपयोगी मटेरियल वहां पर उपलब्ध होने वाला है। तो निश्चित रूप से आपको डाउनलोड करके आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो साथियों। प्रश्न नंबर 20 और आज का अंतिम प्रश्न, इनमें से कौन से शब्द का संबंध इंटरनेट से नहीं है? ब्रॉडबैंड, मॉडेम, क्लाउड कंप्यूटिंग और रिसाइकल बिन। तो इनमें से जिस शब्द का संबंध इंटरनेट से नहीं है उस शब्द का चयन आपको प्रश्न नंबर 20 में करना है। आंसर देख लेते हैं मित्रों प्रश्न नंबर 20 का। तो भाई देखो, ब्रॉडबैंड, मॉडेम और क्लाउड कंप्यूटिंग, इन तीनों का ही संबंध किससे है? इंटरनेट से। लेकिन रिसाइकल बिन का संबंध इंटरनेट से नहीं होता है। रिसाइकल बिन में तो क्या होता है साथियों कि कोई कंप्यूटर में डिलीट हुई जो फाइल होती है वो कहाँ पर चली जाती है? रिसाइकल बिन में चली जाती है। तो बिल्कुल आपके प्रश्न संख्या 20 का चौथा विकल्प है आपका आंसर होगा साथियों। तो ये तो ये कंप्लीट होता है साथियों। तेईस टेस्टों की जो सीरीज है इसमें पांचवा टेस्ट आज कंप्लीट करा दिया गया है। अब जो विद्यालय विषय साइकोलॉजी है, टीचिंग मेथड है, इनका टेस्ट भी आने वाला है। तो मिलते हैं अब अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का वीडियो को पूरा देखने के लिए।